इस वीडियो में आज हम आप लोग से बात करेंगे पिछले आरआरबी एग्जाम में परसेंटेज से जुड़े हुए जिस टाइप का क्वेश्चन पूछा गया था हम उसी के बारे में आज बात करेंगे और आज पांच क्वेश्चन को आप लोग को सॉल्व करके दिखाएंगे। हाय फ्रेंड, मैं जाहिर, आप देख रहे हैं smart study for career YouTube channel. चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले क्वेश्चन को देख लेते हैं, उसके बाद इसको सॉल्व करेंगे। पहला जो क्वेश्चन है इधर पूछा गया three upon four, three upon four का परसेंटेज में निकालेंगे तो कितना होगा, क्या होगा। ये क्वेश्चन आरआरबी 2006 में पूछा गया था। इसका चार ऑप्शन है दोस्तों, इसको सॉल्व करके हम आप लोग को दिखाते हैं। तो देखिए दोस्तों, थ्री अपन फोर का परसेंटेज, इसका मतलब सौ परसेंटेज सौ से हिसाब होता है, तो इसके साथ सीधा हम लोग हंड्रेड को मल्टीप्लाई कर देंगे, वो हो जाएगा आप लोग का आंसर। तो देखिए इधर फोर से हंड्रेड को हम लोग काटेंगे तो कितना होगा, ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव होगा। ट्वेंटी फाइव से थ्री को मल्टीप्लाई करेंगे तो होगा सेवेंटी फाइव, सेवेंटी फाइव ये हो गया दोस्तों इस क्वेश्चन का आंसर। इसका मतलब पचहत्तर परसेंट इसका सही आंसर है। तो option C is the right answer. तो दोस्तों हम लोग का पहला जो क्वेश्चन है वो सॉल्व हो गया। अब जो देखना है दूसरा क्वेश्चन, उसको भी आप लोग को सॉल्व करके दिखाते हैं। तो चलिए दूसरा क्वेश्चन क्या है उसको देख लेते हैं। दोस्तों ये है हम लोग का दूसरा क्वेश्चन। इधर बोला गया 45% ऑफ 300 प्लस रूट ओवर, इधर रूट रूट में जो वैल्यू है इसका कितना वैल्यू होगा ये निकालने के लिए बोला, इक्वल टू है 56% ऑफ सेवेंटी सेवन हंड्रेड fifty minus ten percent of two hundred fifty. ये क्वेश्चन आरआरबी 2009 में पूछा गया था दोस्तों। इसका भी चार ऑप्शन है, तो चलिए इसको भी सॉल्व करके आप लोग को दिखाते हैं। 45% इसका मतलब 45% होगा, 45% अपन 100 ऑफ, ऑफ का मतलब मल्टीप्लाई होगा 300 से, प्लस रूट, इधर इसको x लिख लेते हैं, x का वैल्यू निकालेंगे, इक्वल टू 56%, इसका मतलब 56 अपन 100, ऑफ का मतलब इंटू 750 माइनस 10% का मतलब 10 अपन 100 इंटू 250। तो दोस्तों देखिए इधर क्या होगा, टू जीरो से इसका दो जीरो कटेगा, थ्री से 45 को हम लोग मल्टीप्लाई करेंगे तो इसका जो आंसर होगा 135 plus root x equal to, देखिए वन जीरो से वन जीरो कटेगा, टू होगा, फाइव से कटेंगे फिफ्टीन, इसको हम लोग काटेंगे तो होगा ट्वेंटी एट, ट्वेंटी एट से फिफ्टीन को हम लोग मल्टीप्लाई करेंगे तो इसका होगा फोर टू जीरो माइनस, देखिए जीरो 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 कटेगा ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव। अब दोस्तों देखिए रूट एक्स इक्वल टू होगा क्या, four two zero minus twenty five, इधर इधर आ जाएगा तो ये प्लस माइनस होगा एक सौ पैंतीस, एक सौ पैंतीस equal to four two zero minus, ये देखिए माइनस ये माइनस ये जुड़ जाएगा आपस में तो हो जाएगा one six zero. Four hundred twenty से वन हंड्रेड सिक्सटी को हम लोग माइनस करेंगे तो इसका जो रिजल्ट होगा टू सिक्स जीरो। ये हो गया इसका रिजल्ट। ये क्या है, ये है रूट, रूट ओवर एक्स का वैल्यू, और एक्स इक्वल टू कितना लिख सकते हैं, एक्स इक्वल टू लिखते हैं टू सिक्स जीरो का स्क्वायर हो जाएगा। इसका मतलब रूट ओवर उठेगा, इसका मतलब स्क्वायर हुआ, उसके बाद ये उठेगा। तो देखिए इसका जो रिजल्ट होगा, हम लोग ट्वेंटी सिक्स का, ट्वेंटी सिक्स का स्क्वायर कितना होता है, सिक्स सेवन सिक्स और एक जीरो के स्क्वायर दो जीरो हो जाएगा। ये हो गया दोस्तों हम लोग का answer six seven six double zero, ये हो गया हम लोग का राइट आंसर। इसका मतलब ऑप्शन डी हो गया हम लोग का राइट आंसर। दोस्तों हम लोग का दूसरा भी क्वेश्चन सॉल्व हो गया। अब जो देखना है तीसरा क्वेश्चन, उसको भी देख लेते हैं क्या है, उसको भी सॉल्व करके आप लोग को दिखाते हैं। तो चलिए सॉल्व करते हैं। दोस्तों ये है हम लोग का तीसरा क्वेश्चन। ये इधर क्या बोला उसको पहले देख लेते हैं। Thirty percent apple out of four hundred fifty are rotten, how many apple are in good condition. इधर बोला गया चार सौ पचास, चार सौ पचास एप्पल से थर्टी परसेंट खराब हो गया, थर्टी परसेंट खराब हो गया, और बोला गया कितना एप्पल गुड कंडीशन का है, अच्छा है, मतलब सही है। ये तो बहुत आसान होगा, पहले देख लेते हैं कितना एप्पल खराब हुआ। तो क्या ये कैसे करेंगे, थर्टी परसेंट खराब हुआ, इसका मतलब थर्टी अपन हंड्रेड इंटू फोर फाइव जीरो, ये हो गया। ये क्या निकलेगा, ये खराब एप्पल। तो देख लेते हैं कितना सेब खराब हो गया। तो चलिए इसको देखिए, जीरो से जीरो, इस जीरो से इस जीरो कटेगा। 45 से हम लोग 3 को मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना होगा 135। क्या है 135 एप्पल सेफ खराब हो गया, तो अच्छा एप्पल कितना है ये 450 से 135 को हम लोग माइनस कर देंगे तो जो जो निकलेगा वो है सही एप्पल। इसका मतलब देखिए इससे हम लोग माइनस करेंगे तो होगा 5 1 3, मतलब 315, 315 एप्पल अच्छा है, अच्छा कंडीशन का है। इसका मतलब हम लोग का जो आंसर है और ऑप्शन डी हो गया राइट आंसर। तो दोस्तों हम लोग का जो तीसरा क्वेश्चन है उसको वो भी सॉल्व हो गया। अब जो देखना है चौथा क्वेश्चन, उसको भी आप लोग को सॉल्व करके दिखाते हैं। तो चलिए चौथा क्वेश्चन को देख लेते हैं क्या है। ये हो गया हम लोग का चौथा क्वेश्चन, इसको देख लेते हैं। इधर बोला गया 76% student in a school are boys. इधर बोला गया 76% स्टूडेंट क्या है, लड़का है, boys. If the number of girl is 204, इधर बोला गया 204, 204 क्या है, गर्ल से महिला। Then the total number of student is, इधर बोला गया टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट कितना है। तो दोस्तों देखिए सेवेंटी, सेवेंटी सिक्स परसेंट क्या है, बॉयज। इसका मतलब जो गर्ल्स, गर्ल्स से कितना है 204, इसका 204 इक्वल टू कितना परसेंट होगा, 204 इक्वल टू है, देखिए हंड्रेड से 76 को हम लोग माइनस करेंगे तो कितना होगा 24, 24% क्या है गर्ल्स। इसका मतलब हम लोग का जो टोटल नंबर स्टूडेंट है वो निकालना है। तो दोस्तों हम लोग इधर लिख सकते हैं एक्स, एक्स नंबर तक टोटल स्टूडेंट है। इसका मतलब एक्स का 24% इक्वल टू है 240। तो हम लोग लिख सकते हैं 24 अपन सॉरी 100, ये क्या है एक्स का, एक्स से परसेंटेज है, एक्स का 24% इक्वल टू कितना है 204। इधर एक्स का जो वैल्यू आएगा वही हो जाएगा हम लोग का आंसर। तो हम लोग लिख सकते हैं x equal to two zero four into hundred upon twenty four, hundred upon twenty four. तो दोस्तों ये, ये जो आंसर आएगा यही होगा टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट। देखिए ये 24 को 12 से काटेंगे तो होगा 2, और 204 को हम लोग 12 से काटेंगे तो होगा 17।
इससे इसको हम काटेंगे तो होगा फिफ्टी, फिफ्टी से सेवनटीन से को मल्टीप्लाई करेंगे तो होगा एट फाइव जीरो, मतलब आठ सौ पचास student, total number of student है। ये हो गया दोस्तों हम लोग का आंसर। तो हम लोग का जो सही आंसर है ऑप्शन सी हो गया हम लोग का सही आंसर है। तो दोस्तों आज का जो चौथा क्वेश्चन ये भी आज सॉल्व हो गया। अब जो देखना है आज के लिए लास्ट क्वेश्चन यानी फिफ्थ क्वेश्चन, उसको भी देख लेते हैं क्या है। तो चलिए दोस्तों ये है आज का हम लोग का फिफ्थ क्वेश्चन, इसको भी देख लेते हैं। क्वेश्चन में बोला गया the sum of two numbers is two hundred, two thousand four hundred ninety, if sixty percent of one number is equal to eight, sorry, six, six point five percent of one number is equal to eight point five percent of others, the greater number is. इधर बोला गया दोस्तों जी दो नंबर का जब सम होगा वो कितना होगा two thousand four hundred ninety। इधर बोला गया जो वन नंबर है उसका सिक्स पॉइंट फाइव परसेंट और जो दूसरा नंबर है उसका एट पॉइंट फाइव परसेंट इक्वल होगा। इधर जो सबसे बड़ा नंबर है वो क्या है वो निकालने के लिए बोला। ये क्वेश्चन दोस्तों आरआरबी 2006 में पूछा था, इसका भी चार ऑप्शन है, इसको भी सॉल्व करके दिखाते हैं। तो हम लोग लिख लेते हैं जो सबसे बड़ा नंबर है वो है x, सबसे बड़ा नंबर क्या है वो है x। तो दूसरा नंबर क्या होगा two four nine zero minus x, ये हो जाएगा सबसे दूसरा जो नंबर है। तो दोस्तों हम लोग लिख सकते हैं इधर देखिए x का, x का 6.5% इक्वल टू होगा 2490 माइनस x का 8.5% इक्वल होगा। तो हम लोग लिख सकते हैं देखिए 6.5% of x equal to 8.5% of 2490 minus x, ये हो जाएगा हम लोग का दोस्तों देखिए six five upon ten into one upon hundred into x equal to eighty five upon ten into one upon hundred into two four nine zero minus x. तो दोस्तों इधर देखिए फाइव से सिक्सटी फाइव को हम लोग को काटेंगे तो होगा थर्टीन, ये हो जाएगा टू। इधर सेवन एटी फाइव को हम लोग फाइव से काटेंगे तो होगा सेवनटीन अपन टू, इस टू के साथ टू इस हंड्रेड के साथ हंड्रेड कट जाएगा। तो इधर क्या होगा thirteen x equal to seven hundred sorry seventeen two four nine zero minus x. तो हम लोग लिख सकते हैं, देखिए thirteen x equal to two four nine zero into x minus seventeen x, और इस सेवेंटीन एक्स को इधर ले आएंगे तो इसके साथ प्लस हो जाएगा, तो हो जाएगा thirty x equal to two four nine zero into, sorry दोस्तों सेवेंटीन एक्स नहीं होगा, इधर सेवेंटीन होगा, सेवेंटीन, और एक्स इक्वल टू होगा, एक्स इक्वल टू होगा two four nine zero into seventeen upon thirty. इस जीरो के साथ जीरो कटेगा, थ्री के साथ ये कट जाएगा तो होगा एटी थ्री। एटी थ्री से सेवेंटीन को हम लोग मल्टीप्लाई करेंगे तो हम लोग का जो आंसर होगा वन वन फोर वन, ये हो जाएगा हम लोग का जो सबसे बड़ा नंबर है वो, वो हम लोग का आंसर। तो दोस्तों ऑप्शन डी हो गया हम लोग का राइट आंसर। तो दोस्तों हम लोग का जो फिफ्थ क्वेश्चन है आज के लिए लास्ट क्वेश्चन, इसको भी सॉल्व कर दिया। और दोस्तों इस वीडियो को आप लोग को अच्छा लगा तो मेरा चैनल में सब्सक्राइब कीजिए और।